हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो के अंदर। इस वीडियो में आपको बताने वाला रिलायंस जियो है, उनकी ओर से ही रिक्रूटमेंट जारी किया गया है, उनका नोटिफिकेशन भी है वो भी जारी कर दिया गया है। अब जो भी इच्छुक अभ्यर्थी आवेदन करना चाहता है तो इस वीडियो को एंड तक देख लेना, इसके अंदर पूरी जानकारी बताने वाला हूँ। जो भी रिलायंस के अंदर न्यू भर्ती निकल के आई उसकी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। अलग अलग पदों पर ये भर्ती करवाई जाएगी, इसके अंदर अलग अलग पद रखे गए। जो भी आवेदन करना चाहता है वो किसी पद के लिए मैं इस हमारे बोर्ड की स्क्रीन बताऊंगा। वीडियो को एंड तक देख लेना कि कौन कौन इसके अंदर आवेदन कर सकता है, योग्यता क्या रखी गई है, इसके लिए आवेदन फीस क्या रखी गई, योग्यता सब कुछ जानकारी हमारी आयु सीमा क्या रखी गई, हमारी जानकारी बोर्ड की स्क्रीन पर बताने वाला हूँ। वीडियो को एंड तक देखेंगे सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा। इसकी पूरी जानकारी है मैं आपको हमारी बोर्ड की स्क्रीन पर बताने वाला हूँ। रिलायंस जियो के अंदर अलग अलग पदों पर यह भर्ती निकाली गई है। और बारहवीं पास से लेकर जो स्नातक डिप्लोमा कर रखा है वो आवेदन कर सकता है। हमारी स्क्रीन के ऊपर चलते हैं, मैं आपको बताता हूँ पूरी जानकारी।
तो दोस्तों आ चुके हैं आप हमारी बोर्ड की स्क्रीन के ऊपर। अब रिलायंस जियो के द्वारा जो न्यू भर्ती निकाली गई उसकी जानकारी आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। अब जो बोर्ड है वह है रिलायंस जियो। रिलायंस जियो के द्वारा इस भर्ती को निकाला गया है। इसके अंदर जो पोस्ट रखी गई है, मैंने यहाँ पे दो तीन पोस्टें लिखी, इसके अंदर बहुत सारी पोस्टें रखी गई, यानी पच्चीस हज़ार प्लस वैकेंसी है। तो अलग अलग पदों के लिए अलग अलग यहाँ पे पोस्टें और वैकेंसी रखी गई है। आगे चलते हैं, उसमें बात करते हैं कितनी पोस्टों के लिए कितनी पद रखे गए हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके अंदर रिलायंस जियो के द्वारा जो निकाली गई भर्ती के अंदर जो वैकेंसी रखी गई है वो पच्चीस हज़ार प्लस पदों पर यह भर्ती करवा जा, जाएगी। जॉब लोकेशन ऑल इंडिया, अब जो भी ऑल इंडिया का कैंडिडेट है, स्टूडेंट है, इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकता है जियो रिलायंस जियो रिक्रूटमेंट के लिए। आगे चलते हैं, बात कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पे जो वैकेंसी रखी गई है, किस पद के लिए कितनी पोस्टें रखी गई, यहाँ पे सब कुछ मैंने कवर करवा दिया है। अब यहाँ पे देखते हैं एक एक पद के लिए कितनी यहाँ पे पोस्टें रखी गई है। सबसे पहले बात कर लेते हैं फ्रीलांसर के बारे में। इसमें रखी गई है सात हज़ार चार सौ चौरासी पोस्टें रखी गई है। जो सेलर होता है उनके लिए सात हज़ार चार सौ पद रखे गए हैं। जो बिजनेस ऑपरेशन होता है उनके लिए पंद्रह सौ बीस पद रखे गए हैं। सभी के लिए अलग अलग यहाँ पे पोस्ट रखी गई है। जो कस्टमर सर्विस होता है उनके लिए आठ सौ इक्कीस पोस्टें रखी गई है। I T I system होता है उनके लिए चार सौ तिरानवे पद रखे गए हैं। सभी के लिए जो भी अप्लाई करना चाहता है यहाँ पे जिस भी पोस्ट के लिए यहाँ पे पोस्ट देख सकता है, यहाँ पे पोस्ट रखी गई है। इसके अंदर सभी के लिए अलग अलग यहाँ पे ये पोस्ट रखी गई है। जो इधर आप ये पोस्ट देख रहे हैं और यहाँ पे पोस्ट देख रहे हैं, सबसे अलग अलग यहाँ पे वैकेंसी डिटेल रखी गई है। किसी भी पद के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। अब आगे चलते हैं, इनकी जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो चुके हैं। आप अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं रिलायंस जियो भर्ती के लिए। इनकी जो अप्लाई डेट है वो स्टार्ट हो चुकी है फॉर्म, और लास्ट डेट है उनकी इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई कि इनके फॉर्म है वो कब बंद होगी और कब लास्ट डेट दी गई, इसकी इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई है। फॉर्म इनकी स्टार्ट हो चुके हैं। आगे चलते हैं, बात कर लेते हैं इसके अंदर एप्लीकेशन फ़ीस कितनी रखी गई है। अब इसके अंदर जो एप्लीकेशन फ़ीस की बात कर लेते हैं, रिलायंस जियो के अंदर जो अप्लाई करना चाहता है कैंडिडेट है, एप्लीकेशन फ़ीस है जनरल ओबीसी डब्ल्यू के लिए किसी भी प्रकार की कोई आवेदन शुल्क नहीं रखा गया है। और application fees S C S T P W D जो भी कैंडिडेट है उनके लिए भी किसी भी प्रकार का कोई आवेदन शुल्क नहीं रखा गया है। किसी भी प्रकार का आपका कोई आवेदन शुल्क नहीं रखा गया है और आपका जो फॉर्म होगा वो ऑनलाइन भरा जाएगा, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इनकी लिंक वो एक्टिवेट हो चुकी है, फॉर्म भी स्टार्ट हो चुके हैं। आगे बात कर लेते हैं इसके अंदर जो रिलायंस जियो के अंदर उम्र कितनी रखी गई है फॉर्म भरने के लिए जो एज है। अब रिलायंस जियो के लिए जो भी अप्लाई करना चाहता है उनकी जो न्यूनतम आयु वो 18 वर्ष रखी गई, यानी 18 वर्ष का जो भी कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकता है। 18 ईयर्स का जो नीचे कैंडिडेट है 17 या 16 वो नहीं इसके अंदर अप्लाई नहीं कर सकता। 18 ईयर का जो भी स्टूडेंट है अप्लाई कर सकता है। रिलायंस जियो भर्ती 2023 के लिए अधिकतम आयु की सीमा पदों के अनुसार अलग अलग रखी गई है। आप इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसके ऊपर जाके इनका नोटिफिकेशन है उसमें देख सकते हैं किस पद के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं, उस पद के लिए वहाँ पे एज रखी गई है। आगे चलते हैं, बात करते हैं रिलायंस जियो के लिए शैक्षणिक योग्यता क्या रखी गई फॉर्म भरने के लिए। अब रिलायंस जियो के लिए जो भी अप्लाई करना चाहता है फॉर्म भरने के लिए रिलायंस जियो भर्ती 2023 के लिए शैक्षणिक योग्यता दसवीं बारहवीं पास, जो भी दसवीं बारहवीं पास कैंडिडेट है वो अप्लाई कर सकता है। अलग अलग पदों के लिए अलग अलग यहाँ पे योग्यता रखी गई है। अब लेकर जो ग्रेजुएट है, डिप्लोमा कर रखा है, उनके लिए भी अलग रखा गया है। इसके अंदर दसवीं बारहवीं कैंडिडेट ग्रेजुएट डिप्लोमा कर रखा है वो भी इसके अंदर अप्लाई कर सकता है। अभ्यर्थी की शैक्षणिक योग्यता की विस्तृत जानकारी आप प्राप्त करना चाहते हैं, जो भी जानकारी लेना चाहते हैं इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से ले सकते हैं। इनकी ऑफिशियल वेबसाइट के लिंक वो नीचे प्रोवाइड करवा दूंगा और नोटिफिकेशन की भी नीचे करवा दूंगा, अप्लाई करने की भी डेट नीचे अप्लाई कर दूंगा लिंक। तो इस प्रकार से थी रिलायंस जियो की भर्ती की जानकारी। अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि ऐसे गवर्नमेंट से रिलेटेड अपडेट प्रोवाइड करवाता रहता हूँ।